नमस्कार दोस्तों, यदि आपके पास LLB की तीन वर्षीय या पाँच वर्षीय डिग्री है और सरकारी नौकरी करना चाहते हैं तो आज का वीडियो आपके लिए है, क्योंकि आज के वीडियो में आपको भारत सरकार के संस्थान नेशनल पेंशन सिस्टम ट्रस्ट अर्थात एनपीएस में Law graduates के लिए निकली Assistant Manager Law की लेटेस्ट वैकेंसी के बारे में कंप्लीट इन्फॉर्मेशन देंगे। इस वैकेंसी में भारत के सभी Law graduates अप्लाई कर सकते हैं। तो दोस्तों, ऐसी ही यूजफुल वीडियोस को पाने के लिए वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो दोस्तों, गवर्नमेंट जॉब रिलेटेड वैकेंसीज के नोटिफिकेशन को पाने के लिए हमारे Telegram channel को ज्वाइन करें। जो Telegram channel का लिंक है वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है, वहां से जाकर के आप हमारे Telegram channel को ज्वाइन कर सकते हैं। तो चलिए आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों, एनपीएस ट्रस्ट द्वारा 24 दिसंबर 2020 को एक नोटिफिकेशन जारी किया है, जिसमें Assistant Manager और मैनेजर की वैकेंसी जारी की है, जिसमें Law graduates दिनांक 30 दिसंबर 2020 से लेकर के 29 जनवरी 2021 तक ऑफिशियल वेबसाइट www.npstrust.org.in से ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं। तो अब नंबर ऑफ वैकेंसीज़ के बारे में जान लेते हैं। यहाँ पर Assistant Manager की नाइन और मैनेजर की फोर वैकेंसीज़ हैं। दोनों वैकेंसीज में जो पेमेंट है बहुत ही अच्छी है। तो दोस्तों, अब एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया के बारे में जान लेते हैं। यहाँ पर officer grade A Assistant Manager के लिए केवल लॉ की डिग्री होनी चाहिए और एक्सपीरियंस की ज़रूरत नहीं है, जबकि आपका जो ऑफिसर ग्रेड बी मैनेजर के लिए है उसमें भी लॉ की बैचलर डिग्री और आपको लॉ फील्ड में ही थ्री ईयर का एक्सपीरियंस होना चाहिए। दोनों पोस्टों के लिए जो अधिकतम उम्र सीमा है वो तीस वर्ष है, अर्थात आप तीस वर्ष तक हैं तो आप ऑनलाइन इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। अब एप्लीकेशन फ़ीस के बारे में जान लेते हैं। तो जनरल या ओबीसी कैंडिडेट्स को एक हज़ार रुपये फीस देना होगा, जबकि एससी, एसटी, दिव्यांग और सभी महिलाओं के लिए ये फ्री है। तो दोस्तों, वैकेंसी का नोटिफिकेशन और सिलेबस के को पाने के लिए हमारे Telegram channel को ज्वाइन करें। जो हमारे Telegram channel का लिंक है वो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, वहीं से आप इस नोटिफिकेशन का डिटेल्ड जानकारी भी पा सकते हैं। तो दोस्तों, आज का वीडियो देखने के लिए बहुत-बहुत धन्यवाद।